तो बच्चों चलिए आज के आपके 5 नियों इंग्लिश वर्ट स्टार्ट करते हैं हाफ का मीनिंग होता है आधा आए चलिए जानते हैं इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे कबड़ी का पहला आधा भाग रोमांचित करने वाला था Our second word is empty E-M-P-T-Y Empty Empty का मीनिंग होता है खाली जैसे The rice container is empty चावल का पात्र खाली है Our third word is provide P-R-O-V-I-D-E Provide का मीनिंग होता है प्रदान करें जैसे Please provide me the details of nearby hospitals क्रिपया करके निजदी की हस्पतालों की सूच ना मुझे दे Our fourth word is note Note का meaning होता है ध्यान दे ये लिख ले जैसे Please note that you have to fill the OMR with black pen क्रिपया ध्यान दे आपको OMR काले पैन से भरनी है Our last word for today is afraid A-F-R-A-I-D Afraid Afraid का meaning होता है डरा हुआ जैसे I am afraid, it's getting dark, we will not reach before night मुझे डर है, अंधेरा होता जा रहा है हम राद से पहले नहीं पहुँच पाएंगे That's all for today आशा करती हूँ, आप सब को समझ आ गया होगा और आगे भी ऐसे ही पढ़ाई जारी रखने के लिए और रोज 5 New English Words सीखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियोज देखते रहें Thank you